दोस्तों सिल्हाटी वाले बाबा का असली नाम है रमेश मिरी, जो कि सतनामी समाज से बिलोंग करते हैं और उन्हें लोगों की बीमारियां ठीक करने की शक्तियां बाबा गुरु घासीदास जी की सेवा करने से प्राप्त हुई है, ऐसा उनका कहना है। और दोस्तों यह शक्तियां उन्हें केवल 11 साल के लिए ही प्राप्त हुई है और उनका कहना यह भी है कि वे पूरे छत्तीसगढ़ को रोग मुक्त बना देंगे। दोस्तों हम आपको बता दें कि पिछले छह महीने पहले से वो अपने घर में ही गिने चुने मरीजों को देख रहे थे और उन्हें ठीक कर रहे थे, लेकिन दोस्तों जैसे जैसे मरीज ठीक होते गए वैसे वैसे उनके शक्तियों का प्रचार प्रसार होना शुरू हो गया और देखते ही देखते उनके घर पर जो गिने चुने मरीज आया करते थे उनकी संख्या बढ़कर सैकड़ों में हो गई, जिसके वजह से वह पिछले डेढ़ महीने से अपने घर से 10 किलोमीटर दूर प्रतापपुर में शिविर लगाना प्रारंभ कर चुके हैं। और दोस्तों अभी हालात यह है कि उनके शिविर में डेली 400 से 500 लोग पहुंचते हैं, जिनमें से केवल 200 से 250 मरीजों को ही वह देख पाते हैं, जिससे कुछ मरीज परेशान होकर वापस चले जाते हैं तो कुछ मरीज ठिठुरते ठंड में रात भर रुककर अगली सुबह अपनी बारी का इंतजार करते रहते हैं। दोस्तों हम आपको बता दें कि सिल्हाटी वाले बाबा के पास केवल छत्तीसगढ़ से ही नहीं बल्कि अलग-अलग राज्यों से भी लोग आना शुरू कर चुके हैं, जिनमें हमारे पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश और उड़ीसा के लोग भी शामिल हैं। दोस्तों सिल्हाटी वाले बाबा हर तरह की बीमारियों का इलाज करते हैं, जैसे कैंसर, टीबी, शुगर, बीपी, बवासीर, गूंगापन, बहरापन, पागलपन, किडनी की समस्या, पथरी, बांझपन इत्यादि। और दोस्तों और अधिक जानकारी के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं, जिसमें आपको इन प्रश्नों के सभी उत्तर मिल जाएंगे। दोस्तों कुछ लोग इसे सच मान रहे हैं तो कुछ लोग इसे अंधविश्वास। दोस्तों आपकी क्या राय है कमेंट करके बताएं, और अगर आप में से कोई बाबा जी से मिलकर आया है तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगले वीडियो में हम आपको बाबा जी से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियां देने वाले हैं, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लें और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। धन्यवाद।